नमस्कार, मैं Suman shri, स्वागत आप सभी का Education चैनल में। जैसा कि आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं कि आज हम खेल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ देखेंगे और आशा करती हूँ कि ज़रूर आपको ये जो Topic है, इस खेल से संबंधित जितने भी मैंने प्रश्न आपके लिए सेलेक्ट किए हैं वो किसी न किसी Exam में आपको मिले। तो आइए शुरुआत करते हैं इस Topic की। पहला प्रश्न है, वर्ष 2017 का अड़तालीसवां एकल ATP world tour tennis tournament का जो खिताब है वो पुरुष वर्ग का किस खिलाड़ी ने जीता है, उनका नाम क्या है, वो किस देश से संबंधित हैं, कहाँ के वो रहने वाले हैं। तो बात हो रही है अड़तालीसवां एकल ATP world tour tennis tournament पुरुष वर्ग का जो ये खिताब है वो किस खिलाड़ी ने इसे जीता है, उनका जो नाम है वो है ग्रिगोर दिमित्रोव, बुल्गारिया के ये खिलाड़ी है और इन्होंने ये जो टूर्नामेंट है ATP world tour tennis tournament, उसमें ये खिताब जो है इन्होंने अपने नाम कर लिया है, इन्होंने इसमें जीत हासिल की है। अगला जो प्रश्न है वो क्रिकेट से संबंधित है। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेज गति से शतक बनाने का विश्व रिकॉर्ड किस खिलाड़ी के नाम है? टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट है और इस क्रिकेट के अंदर सबसे तेज गति से शतक बनाने का जो विश्व रिकॉर्ड है वो किस खिलाड़ी के नाम है, वो कहाँ के हैं, उनका नाम क्या है? उनका नाम है डेविड मिलर और ये दक्षिण अफ्रीका के हैं। किसके विरुद्ध इन्होंने सबसे तेज गति से शतक बनाने का जो विश्व रिकॉर्ड बनाया था? इन्होंने बांग्लादेश के विरुद्ध केवल 35 गेंदों में ही शतक बनाया था, बना करके नया विश्व रिकॉर्ड स्थापित किया है। इनका नाम क्या है? डेविड मिलर। कहाँ के ये खिलाड़ी हैं? दक्षिण अफ्रीका के हैं और टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेज गति से शतक बनाने का विश्व रिकॉर्ड इनके नाम है। इनका नाम क्या है? डेविड मिलर। कहाँ के हैं ये? दक्षिण अफ्रीका के। अगला प्रश्न है, भारत और न्यूजीलैंड के बीच में नवंबर 2017 में खेली गई टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला में किस टीम ने जीत हासिल की थी? भारत और न्यूजीलैंड के बीच में यह टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला हुई थी और इसमें किस टीम ने जीत हासिल की थी? तो भारत ने यह श्रृंखला जीती थी और दो एक से भारत ने इस श्रृंखला को जीत लिया था। कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हुए चलेंगे, खेल से संबंधित हैं और आपको ज़रूर ये जो प्रश्न है वो अच्छे लगेंगे। अगला जो प्रश्न है वो है क्रिकेट से संबंधित है। वर्ष 2017 का अंडर 19 एशिया कप क्रिकेट का खिताब किस टीम ने अपने नाम किया है? बात हो रही है अंडर 19 एशिया कप क्रिकेट की। वर्ष 2017 का अंडर 19 एशिया कप क्रिकेट का जो खिताब है वो किस टीम ने अपने नाम किया था, उस टीम का नाम क्या है? तो अफगानिस्तान की टीम ने अंडर 19 एशिया कप क्रिकेट का खिताब अपने नाम किया था। अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को एक सौ पचासी रनों से हरा करके ये खिताब अपने नाम किया था।
याद रखें, अंडर 19 एशिया कप क्रिकेट है, वर्ष 2017 का है और अफगानिस्तान ने ये खिताब जो था वो अपने नाम किया था। अगला जो प्रश्न है वो है बैडमिंटन से। वर्ष 2017 का सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप महिला वर्ग का एकल खिताब किसने जीता है? यानी राष्ट्रीय सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप महिला वर्ग की बात हो रही है और एकल खिताब जीतने वाली कौन सी खिलाड़ी कहाँ की हैं? तो ये भारत की हैं साइना नेहवाल। इन्होंने सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप का जो खिताब है वो अपने नाम किया था वर्ष 2017 में। और उप विजेता कौन रही हैं? भारत की हैं पीवी सिंधु। यानी कि साइना नेहवाल ने ये खिताब अपने नाम किया था और इस मैच में जो उपविजेता रही हैं वो भारत की हैं पीवी सिंधु। अगर मैं बात करूं पुरुष वर्ग में, अभी तक तो मैंने ये बात करी थी सिर्फ जो महिला वर्ग की। अगर मैं यही बात वर्ष 2017 में सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप में पुरुष वर्ग में एकल खिताब की बात करूं तो इनको जो जीता था इस खिताब को वो है एच एस प्रणॉय। इन्होंने यह खिताब अपने नाम किया था और उपविजेता हैं किदाम्बी श्रीकांत। देखिए, महिला वर्ग की बात करी थी जब हमने वर्ष 2017 की सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप में महिला एकल का जो खिताब है वो साइना नेहवाल ने जीता था, जबकि वर्ष 2017 का सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप पुरुष वर्ग में एकल खिताब जो है वो जीतने वाले हैं एच एस प्रणय और उपविजेता रहे हैं इसमें किदाम्बी श्रीकांत। तो बहुत अच्छा प्रश्न है और यहाँ पर मैंने शॉर्ट में ही इनका जो पुरुष वर्ग और महिला वर्ग दोनों के जो खिताब हैं किस किस ने अपने नाम किए हैं वो मैंने बता दिए हैं। अगला जो प्रश्न है वो है हॉकी से। वर्ष 2017 का हॉकी एशिया कप का खिताब जीतने में सफलता प्राप्त की, यानी महिला वर्ग की बात हो रही है, महिला हॉकी एशिया कप की बात हो रही है वर्ष 2017 की। तो ये जो खिताब है वो किसने अपने नाम किया था? तो भारत ने इसे इस हॉकी एशिया कप का जो खिताब था वो भारत ने अपने नाम किया था और इन्होंने हराया था किसको? चीन को। और सबसे बड़ी बात यह है कि भारत ने इस जो है दूसरी बार एशिया कप का खिताब जीता था और इससे पहले 2004 में दिल्ली में जब ये मैच हुए थे तब उन्होंने ये जापान को एक ज़ीरो से हराया था और ये मैच जो खिताब था वो अपने नाम किया था। और अभी जो बात हो रही है वर्ष 2017 की हॉकी एशिया कप महिला वर्गों में, तो भारत ने यह खिताब जो है अपने नाम किया था और हराया था किसे? चीन को इसको हराया था। चीन को हराने के बाद में ही भारत ने जो महिला वर्ग की है हॉकी एशिया कप का जो खिताब है वो अपने नाम किया था। बहुत अच्छे प्रश्न है और मैं आशा करती हूँ कि आपको ज़रूर ये प्रश्न जो है पसंद आएंगे।
अगला जो प्रश्न है वो है IBSF विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का खिताब अपने नाम करने में सफलता पाई, यानी कि IBSF विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का जो खिताब है अपने नाम करने वाले वो खिलाड़ी का नाम क्या है, कौन से खिलाड़ी हैं, कहाँ के हैं और उन्हें किस रूप में जाना जाता है? तो गोल्डन बॉय के रूप में ये विख्यात हैं पंकज आडवाणी। इन्होंने पराजित किया है माइकल रसेल जो इंग्लैंड के हैं, इनको इन्होंने हराया है। और ये खिताब जो है, इस जो बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का जो खिताब है वो अपने नाम किया है पंकज आडवाणी ने। अगला जो प्रश्न है वो है मैराथन से। आपको याद होगा वर्ष 2017 में दिल्ली में हाफ मैराथन में महिला और पुरुष वर्ग में किस देश के व्यक्ति जो थे इसमें चैंपियंस बने थे, उनके नाम क्या हैं? तो यहाँ एम का मतलब महिला वर्ग से है और पी मीन्स पुरुष वर्ग से। तो सबसे पहले हम महिला वर्ग में बात करते हैं कि वो कौन सी महिला हैं, कहाँ की हैं, कहाँ की रहने वाली हैं, उनका नाम क्या है, जिन्होंने वर्ष 2017 में दिल्ली में जब हाफ मैराथन हुई थी उसमें वो चैंपियन बनी थी, उनका नाम है अलमास अयाना। अयाना इथोपिया की हैं और इन्होंने चैंपियनशिप बनी चैंपियंस बनी थी ये हाफ मैराथन जब दिल्ली में हुई थी। अगर महिला वर्ग में बात करूं तो अल्मा अलमास अयाना इनका नाम है। और अगर पुरुष वर्ग, यानी यहाँ पी से मतलब हो गया पुरुष वर्ग और एम से मतलब हो गया महिला वर्ग। अब बात करते हैं हम पुरुष वर्ग की। पुरुष वर्ग में जो व्यक्ति हैं वो इथोपिया के हैं और इनका नाम है बरहानू लेगिस। इन्होंने जब दिल्ली में हाफ मैराथन हुई थी तो पुरुष वर्ग में ये व्यक्ति जो थे इथोपिया के ये चैंपियन बने थे। अगला जो प्रश्न है वो है कॉमनवेल्थ। वर्ष 2017 का कॉमनवेल्थ शूटिंग चैंपियनशिप में भारतीय निशानेबाजों ने इन चैंपियंस में कुल कितने पदक जीते थे? तो बात जो हो रही है वो कॉमनवेल्थ शूटिंग चैंपियनशिप में भारतीय निशानेबाजों की है और इस चैंपियनशिप में इन लोगों ने कितने जो पदक थे वो जीते थे। तो कुल जो पदक आए थे भारत के पास वो थे 20, जिसमें से 6 स्वर्ण थे, 7 रजत और 7 कांस्य पदक भारत के पास आए थे। तो वर्ष 2017 में कॉमनवेल्थ शूटिंग चैंपियनशिप में भारतीय निशानेबाजों ने इसमें कुल कितने पदक जीते थे? तो वो पदक थे 20, जिसमें से 6 स्वर्ण थे, 7 रजत और 7 कांस्य पदक इन्होंने जीते थे। अगला जो प्रश्न है वो है मुक्केबाजी से। एशियाई महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक किस खिलाड़ी ने जीता था, कहाँ की हैं ये, इनका नाम क्या है? एशियाई महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली जो खिलाड़ी हैं वो भारत की हैं और आप सब भी उनका नाम जानते हैं, एमसी मेरी कॉम।
मैरी कॉम ने जो पराजित किया था उत्तरी कोरिया की खिलाड़ी हैं किम हियांग मी, इन्हें हराया था और उन्होंने एशियाई महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। तो एमसी मैरी कॉम ने कौन सा पदक प्राप्त किया था? स्वर्ण पदक प्राप्त किया था किस खेल में? एशियाई महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप में इन्होंने स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। ये कहाँ की हैं? भारत की हैं। अगला जो प्रश्न है वो है शतरंज से। वर्ष 2017 का फिडे विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप का खिताब जीतने वाले जो खिलाड़ी हैं वो कहाँ के हैं, उनका नाम क्या है? तो फिडे विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप का खिताब जो जीता है वो भारत के विश्वनाथन आनंद ने जीता है और भारत के जो स्टार शतरंज खिलाड़ी हैं और उन्होंने यह जो खिताब है वो चौदह वर्ष के बाद जीता है। और इन्होंने हराया किसे है? आपको याद होगा मैग्नस कार्लसन, ये पूर्व विश्व चैंपियन है मैग्नस, इनको इन्होंने हराया है। किसने? विश्वनाथन आनंद ने। और कौन सा खिताब इन्होंने विश्वनाथन आनंद ने जीता है? तो इनका जो खिताब है वह है फिडे विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप का जो खिताब है वो विश्वनाथन आनंद ने जीता है, भारत के हैं। और इन्होंने हराया था मैग्नस कार्लसन को, जो पहले विश्व चैंपियन रह चुके हैं, इनको इन्होंने हरा दिया था। अब बात करते हैं क्रिकेट की। भारत और श्रीलंका के मध्य में टेस्ट श्रृंखला हुई थी 10 नवंबर से 6 दिसंबर 2017 के दौरान। तीन टेस्ट मैचों की श्रृंखला में किस टीम ने जीत हासिल की थी? प्रश्न ये है कि भारत और श्रीलंका के मध्य में जब तीन टेस्ट मैचों की श्रृंखला हुई थी उसमें जीत कौन सी टीम को मिली थी, श्रीलंका को या भारत को? तो भारत ने ये श्रृंखला जीती थी, एक जीरो से भारत ने ये श्रृंखला अपने नाम कर ली थी। अगला प्रश्न है कि भारत और श्रीलंका के मध्य में खेले गए टेस्ट मैचों में किस खिलाड़ी ने लगातार दो पारियों में दोहरा शतक लगाने वाले छठे बल्लेबाज बन गए हैं? आपको याद होगा कि भारत और श्रीलंका के मध्य में जब टेस्ट मैच हुए थे तो किस खिलाड़ी ने लगातार दो पारियों में दोहरा शतक लगाया था और ऐसा करने वाले वह छठे बल्लेबाज भी बन गए हैं। उनका नाम क्या है, कहाँ के हैं ये खिलाड़ी? तो इनका नाम जो है विराट कोहली है, भारतीय टीम से संबंधित है, भारतीय टीम के हैं और ये भारतीय खिलाड़ी हैं और ऐसा करने वाले वो छठे बल्लेबाज बन गए हैं। भारत और श्रीलंका के मध्य में जब टेस्ट मैचों की श्रृंखला हुई थी तो उसमें इन्होंने लगातार दो पारियों में दोहरा शतक लगाया था और ऐसे ऐसा दोहरा शतक लगाने वाले जो खिलाड़ी हैं वो हैं विराट कोहली। कोहली भारत के खिलाड़ी हैं, आप सभी जानते हैं, और ऐसा करने वाले वह छठे बल्लेबाज बन गए हैं। इससे पहले जो खिलाड़ी हैं उनका मैंने यहाँ पे नीचे दिया हुआ है, आप देख लें।
और अगला जो प्रश्न है वो है Dubai world super series badminton से है। Dubai world super series badminton tournament का फाइनल मुकाबले में जापान की खिलाड़ी ने जीत हासिल की है। प्रश्न यानी कि जो मैंने ये प्रश्न लिखे हैं, जो बनाए हैं, वो इस तरह से बनाए हैं कि ताकि आपको उस खिलाड़ी का नाम भी पता हो या फिर वो किस जगह का है, किस देश का है, क्या खेलता है, उससे संबंधित सारे जो प्रश्न हैं, बहुत सारे प्रश्नों के जो आंसर है वो आपको इन प्रश्नों में मिलेंगे। जैसे कि Dubai world super series badminton tournament का जो फाइनल मुकाबला हुआ था तो जापान के किस खिलाड़ी ने हासिल किया था, यानी एक प्रश्न तो यही बन जाता है कि वो खिलाड़ी जो थी वो कहाँ की थी, जापान की थी। तो मैंने यहीं पर इसको ऐड कर दिया कि जापान के किस खिलाड़ी ने इसे जीत हासिल की है, तो उनका नाम क्या है, उनका नाम है अकाने यामागुची, जापान की खिलाड़ी हैं और इन्होंने हराया था किसको, पीवी सिंधु। पीवी सिंधु जो है आप सभी जानते हैं भारत की बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और ये बैडमिंटन खेलती हैं। तो जापान की जो खिलाड़ी हैं अकाने यामागुची, इन्होंने Dubai world super series badminton tournament का जो फाइनल मुकाबला था वो इन्होंने जीता था। और एक बात और है कि साइना नेहवाल के बाद में इस टूर्नामेंट के फाइनल में पहुंचने वाली जो दूसरी खिलाड़ी है वो है PV Sindhu. PV Sindhu final match में अकाने, जापान की जो अकाने यामागुची है उनसे हार गई थी और यह जो Dubai world super series badminton tournament का जो खिताब था वो जापान के खाते में चला गया था। प्रश्न है बैडमिंटन से ही है कि सबसे पहले जो सर्वप्रथम दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट में भारत ने किस देश को हरा करके ये जो खिताब है वो जीता था, कौन सा खिताब जीता था? दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट भारत ने किस देश को हरा करके ये खिताब जीता था? तो नेपाल को हराया था। किस देश को हराया था? तो नेपाल को हराया था। और भारत ने ये खिताब जो था अपने नाम कर लिया था। कौन सा? दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट। भारत ने किस देश को हराया था? तो उस देश का नाम क्या है? नेपाल। अगर मैं एम का मतलब और पी का मतलब बता दूं कि एम का मतलब तो हो गया महिला वर्ग की बात हो रही है और पी का मतलब हो गया है यहाँ पर पुरुष वर्ग की बात हो रही है। अगर मैं इसमें एकल की बात करूं, खेलने वाले जो खिलाड़ी है बैडमिंटन टूर्नामेंट में एकल जो महिला खिलाड़ी है उनका नाम है अश्मिता चलिहा, ये भारत की हैं और इन्होंने नेपाल की रशीला मार्जन को हराया था। इसी तरह से अगर पुरुष वर्ग की बात करें तो आर्यमान टंडन भारत के हैं, इन्होंने ये जीता था और इन्होंने दीपेश धामी को हराया था। तो सर्वप्रथम दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट की अगर बात होती है तो भारत ने किस देश को हराया था? नेपाल को हराया था। भारत ने इसमें जीत हासिल की थी।
अगला जो प्रश्न है वो है F H F I H hockey world league से। ये प्रश्न है 2016 और 17 का फाइनल मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया ने किसे हरा करके यह खिताब अपने नाम किया था? अगर मैं ये कहूँ कि एफ आई एच जो हॉकी वर्ल्ड लीग 2016 और 17 का फाइनल मुकाबले में बात करें तो किस देश ने इसे जीत लिया था, या F I H hockey world league 2016-17 का जो खिताब था किस टीम ने अपने नाम किया था? तो ऑस्ट्रेलिया ने अपने नाम कर लिया था। लेकिन यहाँ पर मैंने प्रश्न ये बनाया कि ऑस्ट्रेलिया ने किसे हरा करके ये खिताब अपने नाम किया था, तो ऑस्ट्रेलिया ने अर्जेंटीना को हराया था और उस अर्जेंटीना को हरा हरा करके ऑस्ट्रेलिया ने ये खिताब जो था वो अपने नाम कर लिया था। इसी तरह से इस यह जो प्रश्न है इसके अंदर दो तीन प्रश्न आप, आपके आसानी से बन जाते हैं कि जो F I H hockey world league का जो खिताब है वो किस टीम ने अपने नाम किया था, तो बात होती है ऑस्ट्रेलिया, और किसे हरा करके हराया था तो अर्जेंटीना को हराया था दो एक से। भारत ने जर्मनी को इसमें हराया था दो एक से और कांस्य पदक इसमें हासिल कर लिया। अब बात ये होती है कि इसमें पहला स्थान किसका था, दूसरा स्थान किसका था, तीसरा स्थान किसका था, तो ये निकल के पूरा आ गया कि जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने जब अर्जेंटीना को हराया था तो ऑस्ट्रेलिया का पहला स्थान हो जाता है, दूसरा स्थान अर्जेंटीना का हो जाता है और तीसरा स्थान इसमें भारत को मिलता है, क्योंकि कांस्य पदक जो था वो भारत ने जीता है जर्मनी को हरा करके। तो बहुत अच्छे प्रश्न है कि F I H hockey world league 2016-17 का जो आ, फाइनल जो मैच था वो ये खिताब जो था वो किसने अपने नाम किया था, तो ऑस्ट्रेलिया ने अपने नाम किया था। किसे हराया था? अर्जेंटीना को हराया था दो एक से। तो बहुत अच्छे प्रश्न बनते हैं, बहुत अच्छे प्रश्न हैं और एक ही प्रश्न में आपको बहुत सारे इसके आंसर भी मिलते हैं। अगला जो प्रश्न है वो स्क्वैश से है। P S A world squash championship 2017 में महिला वर्ग और पुरुष वर्ग का खिताब जो है किन खिलाड़ियों ने जीता है, कहाँ के हैं ये खिलाड़ी? तो मैं बता दूं कि एम का मतलब महिला वर्ग से है और पी का मतलब पुरुष वर्ग से है। बात हो रही है स्क्वैश की। P S A world squash championship 2017 में महिला वर्ग और पुरुष वर्ग का, का जो खिताब है वो किन खिलाड़ियों ने जीता है, कहाँ के हैं ये खिलाड़ी? ये जो खिलाड़ी हैं वो मिस्र के हैं। अगर मैं बात करूं महिला वर्ग की, महिला वर्ग में है रनीम एल वेलिनी, इनका नाम है रनीम एल वेलिनी, ये मिस्र की हैं। और अगर पुरुष वर्ग की मैं बात करूं तो उनका नाम है मोहम्मद अल शोरबगी, मोहम्मद अल शोरबगी, ये भी मिस्र के हैं। दोनों ही जो खिलाड़ी हैं वो मिस्र के हैं और इन्होंने P S A world squash championship 2017 का जो खिताब है वो अपने नाम कर लिया है।
अगला प्रश्न है, वर्ष 2017 का विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली दूसरी भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है। प्रश्न ये है कि वर्ष 2017 का विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली दूसरी भारतीय महिला जो खिलाड़ी हैं उनका नाम क्या है, कहाँ की हैं ये? तो इनका जो नाम है वो है एस मीराबाई चानू, मणिपुर की हैं ये, भारत की हैं और 48 किग्रा भार में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। पद्मश्री प्राप्त है। जब आपने देखा होगा कि जब मैंने पुरस्कारों से संबंधित प्रश्न का एक video बनाया था, उसमें मैं जिनको पद्मश्री, पद्म विभूषण, पद्म भूषण मिले थे उनका एक video था, उसमें इनको कौन-कौन से पुरस्कार मिले गए, प्राप्त हुए थे, वो मैंने video अगर आपने नहीं देखा तो ज़रूर देखें। और इसीलिए मैंने मेंशन यहाँ पर कर दिया कि जो पद्मश्री प्राप्त हैं एस मीराबाई चानू, और ये मणिपुर की हैं और भारोत्तोलन विश्व चैंपियनशिप में इन्होंने स्वर्ण पदक प्राप्त किया था और ऐसा करने वाली ये भारत की दूसरी महिला बन चुकी हैं। पहली हैं जिनका नाम है कर्णम मल्लेश्वरी। अगला जो प्रश्न है वो भी इसी से ही है, भारोत्तोलन से। वर्ष 2017 का विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप की पदक तालिका में शीर्ष स्थान रहा है, किस देश का रहा है और भारत का इसमें कौन सा नंबर था? बात हो रही है वर्ष 2017 की विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप में पदक तालिका की, यानी कि इस जो विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप हुआ था, खेल हुए थे, उस पदक तालिका में जो शीर्ष स्थान प्राप्त करने वाला देश कौन सा था और भारत ने इसमें कौन से स्थान प्राप्त किया था पदक तालिका में। तो सबसे पहला जो स्थान प्राप्त किया था वो था कोलंबिया, दूसरा स्थान ईरान, तीसरे स्थान पर थे थाईलैंड। ये तीन देश जो प्रथम तीन स्थान प्राप्त करने वाले हैं, पहले पहले स्थान पर कोलंबिया, दूसरे स्थान पर ईरान, तीसरे स्थान पर था थाईलैंड और इसमें दसवां स्थान जो प्राप्त किया था वो भारत ने प्राप्त किया था और इनको सिर्फ एक स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ था भारत को। तो बात हो रही है वर्ष 2017 की विश्व भारत भारोत्तोलन चैंपियनशिप में पदक तालिका की कि शीर्ष स्थान इस खेलों में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश रहा था और भारत ने इसमें कौन सा स्थान पदक तालिका में प्राप्त किया था। तो पहले स्थान पर कोलंबिया है, दूसरे स्थान पर ईरान, तीसरे स्थान पर थाईलैंड और भारत का जो स्थान था वो था दसवां। अगला प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट और इम्पोर्टेंट प्रश्न है और आपने पढ़ा भी होगा इसको और हो सकता है किसी भी एग्जाम में आपको ये ज़रूर मिले। विश्व पैरा जो स्विमिंग है चैंपियनशिप में भारत की दृष्टिबाधक तैराक ने स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रच दिया। उस खिलाड़ी का नाम आपको बताना है कि वो कौन सी खिलाड़ी हैं, कहाँ की हैं। प्रश्न ये है कि विश्व पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप में भारत की दृष्टिबाधित तैराक, यानी कि इनको दिखाई नहीं देता है, है ना, ब्लाइंड है, दृष्टिबाधक तैराक ने स्वर्ण पदक जीता और इतिहास रच दिया। उस खिलाड़ी का नाम क्या है? भारत के ये खिलाड़ी हैं, इनका नाम है कंचनमाला पांडे।
कंचनमाला पांडे ने कौन सा जो किताब है वो अपने नाम किया है? तो विश्व पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है और इनका नाम कंचनमाला पांडे है, भारत की हैं, दृष्टिबाधित हैं और ये स्विमिंग करती हैं। याद रखें, स्विमिंग करती हैं ये। और 27 वर्ष के इतिहास में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला बन चुकी हैं। क्वालिफाई करने वाली भी भारत की एकमात्र ये स्विमिंग स्विमिंग है जो स्विमिंग करती हैं ये कंचनमाला पांडे। तो याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है आपका कि विश्व पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप में जो दृष्टिबाधित तैराक हैं जिन्होंने इसमें स्वर्ण पदक जीता है और इतिहास रच दिया है, उनका नाम क्या है? कंचनमाला पांडे, भारत की हैं ये और दृष्टिबाधित हैं, यानी इनको दिखाई नहीं देता है। अगला जो प्रश्न है वो है फुटबॉल से। फुटबॉल जो है खिलाड़ी हैं और उनके बारे में ही बात हो रही है कि ब्राज़ील के जो फुटबॉलर हैं जिन्होंने करीब 2017 को संन्यास लेने की घोषणा कर दी थी, तो वो खिलाड़ी कौन है, उन खिलाड़ी का नाम क्या है? तो ब्राज़ील के फुटबॉलर जिन्होंने 17 दिसंबर 2017 को संन्यास लेने की घोषणा कर दी, उस खिलाड़ी का नाम क्या है? उन खिलाड़ी का नाम है काका। काका के नाम से जाने जाते हैं। बहुत फैंटास्टिक खिलाड़ी हैं, बहुत अच्छे फुटबॉलर हैं ये और ब्राज़ील की टीम से हैं, ब्राज़ील से जो है देश है उनसे ये संबंधित है। और वर्ष 2007 में FIFA player of the year इन्होंने जीता था और इन्होंने बानवे अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले हैं, उनतीस गोल किए हैं और इन्होंने अब फुटबॉलर को अलविदा कर दिया है, संन्यास ले लिया है फुटबॉल से। तो ऐसे खिलाड़ी ब्राज़ील के फुटबॉलर हैं, याद रखें ब्राज़ील के फुटबॉलर हैं जिन्होंने संन्यास लेने की घोषणा कर दी है, उनका नाम है काका। और अगर हम FIFA player of the year की बात करें तो काका को 2007 में player FIFA player of the year से नवाजा गया था। उन्होंने बानवे अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले हैं, उनतीस गोल दागे हैं। अगली जो है फार्मूला वन रेसर से है। विश्व का शीर्ष फार्मूला वन रेसर का खिताब प्रदान किया गया है, उनका नाम है लुइस हैमिल्टन। लगातार चौथी बार बेस्ट रेसर का जो खिताब के लिए चुने गए हैं लुइस हैमिल्टन। याद रखें, विश्व के शीर्ष फार्मूला वन रेसर का जो खिताब प्रदान किया गया है वो खिताब जो दिया गया है वो है लुइस हैमिल्टन को और उन्होंने लगातार चौथी बार ये खिताब अपने नाम किया है। अगला जो प्रश्न है वो है वेस्ट इंडीज के ऑलराउंडर क्रिकेटर ने 2020 क्रिकेट के करीब 400 विकेट लेने वाले विश्व के पहले गेंदबाज बन गए हैं। वेस्ट इंडीज के हैं ये खिलाड़ी और वेस्ट इंडीज के ऑलराउंडर हैं और इन्होंने क्रिकेटर हैं ये और इन्होंने 2020 क्रिकेट के करीब 400 विकेट लेने वाले विश्व के पहले गेंदबाज बन गए हैं। तो उनका नाम क्या है? उनका नाम है ड्वेन ब्रावो। वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी हैं और इन्होंने 2020 क्रिकेट के अंदर 400 विकेट लेने वाले विश्व के पहले गेंदबाज बन गए हैं। अगला जो प्रश्न है वो पैरा से है। वर्ष 2017 का एशियाई युवा पैरा गेम्स का आयोजन दिसंबर 2014, माफ कीजिएगा, दिसंबर 2017 को किया गया था। कहाँ पर? दुबई में, यूएई के अंदर इन गेम्स का आयोजन हुआ था। वर्ष 2017 एशियाई युवा पैरा गेम्स का आयोजन जो 10 से 14 दिसंबर 2017 को कहाँ किया गया था, कहाँ इसका आयोजन हुआ था? तो याद रखें दुबई के अंदर इसका आयोजन हुआ था। अगला है वर्ष 2017 का एशियाई युवा पैरा गेम्स खेलों में पदक तालिका में शीर्ष स्थान किस देश का रहा और साथ ही भारत को कौन सा स्थान इसमें प्राप्त हुआ था। बात हो रही है एशियाई युवा पैरा गेम्स खेलों की पदक तालिकाओं की और इसमें जो शीर्ष स्थान रहा था वो जापान का रहा था। जापान को इस खेल के अंदर कुल अट्ठानवे पदक प्राप्त हुए थे, जिसमें से तैंतालीस स्वर्ण थे, उनतीस रजत और 26 कांस्य थे जापान के पास। और जापान ने इसमें पहला स्थान प्राप्त किया था एशियाई युवा पैरा गेम्स खेलों में। और दूसरा स्थान है इसमें ईरान का, तीसरा स्थान था इसमें चीन का और भारत का जो है इसमें स्थान रहा है छठा। बात करेंगे 2017 का जो एशियाई युवा पैरा गेम्स खेलों की पदक तालिकाओं की बात हो रही है और इसमें पहला स्थान जापान ने प्राप्त किया था। सबसे ज़्यादा जो पदक प्राप्त किए थे कुल टोटल 98 पदक जापान के थे। दू, जो दूसरा स्थान प्राप्त किया था वो ईरान ने, तीसरा स्थान प्राप्त किया था चीन ने। और इसमें भारत की अगर स्थिति की बात करें पदक तालिका के अंदर तो पदक तालिका में भारत का जो स्थान था वो था छठा। भारत ने इस पदक तालिका के अंदर यानी भारत के पास कुल कितने पदक जो थे वो आए थे, तो देखिए भारत के पास कुल चौवालीस पदक थे इस गेम्स के अंदर जो हमने बात करी थी एशियाई युवा पैरा गेम्स में। और इसमें से सत्रह तो स्वर्ण भारत के पास थे, चौदह रजत और तेरह कांस्य पदक प्राप्त हुए थे। और इस तरह से भारत के पास कुल जो टोटल पदक थे वो थे चौवालीस और इसमें भारत का जो स्थान था वो कौन सा रहा था, छठा। अच्छे प्रश्न हैं, कई बार पूछ लिया जाता है, इनसे संबंधित भी प्रश्न बनते हैं। अगला जो प्रश्न है वो है आपके राष्ट्रमंडल खेलों से। वर्ष 2022 के राष्ट्रमंडल खेलों की जो मेजबानी है वो किसे सौंपी गई है?
जब ये गेम्स ख़त्म हुए थे राष्ट्रमंडल, तो उसके अंदर भी मैंने एक video बनाई थी राष्ट्रमंडल खेलों की, और उसमें भी आपने देखा होगा। अगर नहीं देखा तो ज़रूर आप उस video को देखें। और अब जो ये प्रश्न है वो ये है कि वर्ष 2022 के जो राष्ट्रमंडल खेलों की जो मेज़बानी है वो किसे सौंपी गई है? तो इंग्लैंड को यह मेज़बानी सौंपी गई है और इसका जो आयोजन होने वाला है वो 27 जुलाई से 7 अगस्त 2022 को होगा। और 22वें राष्ट्रमंडल खेलों की मेज़बानी जो है इंग्लैंड को सौंपी गई है, बर्मिंघम में है। और आपको याद होगा वर्ष 2018 के राष्ट्रमंडल जो खेल थे उनका आयोजन हुआ था गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में। और 14 के जो 14 के वर्ष 2014 के राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन ग्लासगो स्कॉटलैंड के अंदर हुआ था। और ये जो खेलों का आयोजन होता है हर वर्ष में जो है खेल, ये हर चार वर्ष के अंदर ये खेलों का आयोजन होता है, आपको याद होगा। अगला जो प्रश्न है वो शीतकालीन ओलंपिक से संबंधित है और यहाँ पर बात हो रही है कि वर्ष 2018 में होने वाले शीतकालीन ओलंपिक खेलों से किस देश को बाहर कर दिया है, यानी उस पर प्रतिबंध लगा दिया है भाग लेने के लिए कि वो उस जो खेल होंगे 2018 में शीतकालीन ओलंपिक खेल, उसमें वो भाग नहीं लेगा। क्या कारण है कि वो भाग नहीं लेगा और कौन सा ऐसा देश है जिस पर यह प्रतिबंध लगा दिया गया है कि वो जो होने वाले हैं 2018 में शीतकालीन ओलंपिक खेल उसमें भाग नहीं लेगा, उसको बाहर कर दिया है, प्रतिबंध कर दिया है। वो कौन सा देश है? तो वो देश है रूस। ड्रॉपिंग मामले में रूस को बाहर कर दिया गया है। ऐसा शीतकालीन ओलंपिक खेलों के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी देश पर यह प्रतिबंध लगाया गया है, आरोप लगाया गया है और भाग लेने पर इसको प्रतिबंधित किया गया है। तो याद रखें वर्ष 2018 के अंदर होने वाले जो शीतकालीन ओलंपिक खेल हैं उसमें से किस देश को बाहर कर दिया गया है, प्रतिबंधित कर दिया गया है, तो उस देश का नाम है रूस। बहुत अच्छे प्रश्न है। इस video के अंदर मैंने जितने भी मतलब इम्पोर्टेंट प्रश्न थे वो मैंने खेलों से संबंधित वो लिए हैं और आपको ज़रूर ये video पसंद आएगा। किसी न किसी एग्ज़ाम में ज़रूर आपको इससे संबंधित जो प्रश्न है वो ज़रूर मिलेंगे और आपको ये video ज़रूर पसंद आए या नहीं आए ज़रूर आप इसके बारे में कमेंट्स करके बताएं, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। और कभी-कभी आप डिस्क्रिप्शन में भी अगर आपको कोई video नहीं मिलता है तो आप उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में देख लिया कीजिए और उसमें मिल जाए, या फिर आप playlist में जाकर भी देख सकते हैं। आजकल डिस्क ऐसा भी होता है कि कई बार कई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको कोई video अगर नहीं मिल रहा है तो आप प्लीज़ एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लें, हो सकता है उसकी लिंक वहाँ उससे संबंधित अगर कोई video अगर आप देख रहे हैं, खोज रहे हैं, नहीं मिल रहा है तो आप डिस्क्रिप्शन में देख लें। अगर वहाँ पर भी नहीं है तो आप playlist में जा कर के देख लें, या फिर जो एस आइकन बना हुआ होता है उसके अंदर भी आप उस पर, उस पर क्लिक कर कर भी आप सीधे जा सकते हैं। video देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ज़रूर आप इस video को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और ज़रूर बताएं आपको यह video कैसा लगा। धन्यवाद video देखने का।